Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर रहे थे क्लास टेन का चैप्टर नंबर इलेवन का पार्ट टू हम कर चुके हैं, पार्ट थ्री हम कर रहे हैं। 55 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, 56 क्वेश्चन पे हम चल रहे हैं। आज हम सीमेंट उद्योग के बारे में बात करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इस चैप्टर को ज़्यादा पार्ट्स में इसलिए डिवाइड कर रहा हूँ क्योंकि एक तो आपके पास इस वक्त टाइम भी है और दूसरा इसके जो डेटा है वो आसान नहीं है उनको याद करना, तो वो आपको इजी वे में याद हो जाएंगे, तो इस वजह से मैं इसमें ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। इसका एक नेक्स्ट पार्ट और और आएगा और उसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर थ्री चैप्टर इलेवन का, क्लास टेंथ का। ओके, क्वेश्चन है आपका 56, वर्तमान सीमेंट जिसे पोर्टलैंड सीमेंट का भी कहा जाता है, पोर्टलैंड सीमेंट कहते हैं जो सीमेंट हम यूज करते हैं उसको, उसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? उसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो कौन थे वो? वो आपके 1824 में पोर्टलैंड जो इंग्लैंड के अंदर है वहां के जोसेफ थे जिन्होंने इसका फर्स्ट टाइम आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में आधुनिक स्वरूप का पहला सीमेंट कारखाना कब व कहां खोला गया? भारत में आधुनिक स्वरूप का पहला सीमेंट कारखाना कब व कहां खोला गया? कहां खोला गया है? ये 1904 में चेन्नई तमिलनाडु में खोला गया था, लेकिन इसमें प्रोडक्शन स्टार्ट नहीं हो पाया, ये विफल रहा, विफल प्रयास था। लेकिन आधुनिक स्वरूप का पहला सीमेंट कारखाना 1904 में चेन्नई के अंदर खोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला सफल सीमेंट कारखाना कहाँ खोला गया? भारत का जो पहला सीमेंट कारखाना था जो जिसने उत्पादन भी स्टार्ट हुआ वो कहाँ खोला गया? तो ये आपके 1914 में पोरबंदर गुजरात में खोला गया है, जिसको इंडियन सीमेंट कंपनी के नाम से जाना जाता था। 1914 में पोरबंदर के अंदर इंडियन सीमेंट कंपनी, ये आप भारत का पहला सफल सीमेंट कारखाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम सीमेंट कारखाने के साथ तात्कालिक कौन से सीमेंट कारखाने खोले गए? जब पहला जो सीमेंट का कारखाना हुआ जो सफल था, उसके साथ और भी सीमेंट के कारखाने खुले थे, वो कौन कौन से थे? तो ये आपके राजस्थान में लाखेरी जो क्लिक कनेक्शन कंपनी द्वारा खोला गया था, मध्य प्रदेश में सतना में खोला गया था जो खटाऊ कंपनी के द्वारा खोला गया था, गुजरात में पोरबंदर के अंदर खोला गया था जो टाटा एंड सन्स कंपनी के द्वारा खोला गया था। यहाँ पर ये पोरबंदर है, मिस्टेक है इसमें, तो देख लीजिएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत उत्पाद व रोजगार की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? भारत में उत्पाद और रोजगार की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा उद्योग, प्रथम जो उद्योग था वो आपको याद होगा सूती वस्त्र उद्योग था, तो द्वितीय सबसे बड़ा उद्योग आपका सीमेंट उद्योग है जो सबसे ज्यादा प्रत्यक्ष रूप से रोजगार देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सीमेंट उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? भारत का सीमेंट उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? तो विश्व में इसका दूसरा स्थान है, पहला स्थान चीन का आता है। चीन में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है सीमेंट का और दूसरे नंबर पे भारत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक टन सीमेंट निर्माण हेतु आवश्यक पदार्थ कौन से हैं? एक टन सीमेंट बनाने के लिए क्या-क्या हमें चाहिए होता है? तो वो हमें चाहिए होता है 1.6 टन इसमें चूना चाहिए होता है एक टन के सीमेंट बनाने के लिए, 0.38 टन जिप्सम और 3.8 टन कोयला चाहिए होता है। ठीक है, हमें 1.6 टन चूना पत्थर चाहिए होता है, 0.38 टन जिप्सम और 3.8 टन कोयला। इन सबको आवश्यकता अनुसार यूज करने पर हमें एक टन सीमेंट प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कौन सा राज्य सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? भारत में कौन सा राज्य सीमेंट में सबसे बड़ा उत्पादक है? तो वो आपका राजस्थान है। ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये राजस्थान से कंसर्निंग आप पेपर देने जा रहे हैं, तो सीमेंट उद्योग की यहाँ पर बात सामान्य तौर पर की जाती है। ठीक है, तो भारत में कौन सा राज्य सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो वो आपका राजस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमेंट उद्योग का प्रारंभ राजस्थान में कहाँ से माना जाता है? सीमेंट उद्योग का प्रारंभ जो है राजस्थान में कहाँ से माना जाता है? तो 1912-13 में लाखेरी में स्टार्ट माना जाता है इसको राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सीमेंट उद्योग का केंद्रीयकरण किन क्षेत्रों में है? मतलब इस क्षेत्र में सीमेंट उद्योग ज्यादा होता है, राजस्थान के अंदर पर्टिकुलर एक क्षेत्र है उसमें सबसे ज्यादा सीमेंट उद्योग पनपा हुआ है, तो कौन सा क्षेत्र है? तो वह है निम्बाहेड़ा, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर। ये वो क्षेत्र है जहां पर सीमेंट उद्योगों का केंद्रीयकरण हो गया है। इसके अतिरिक्त उदयपुर, नागौर, पाली और सिरोही में भी सीमेंट उद्योग विकसित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सीमेंट उत्पादन की कितनी इकाइयां हैं? राजस्थान में सीमेंट उत्पादन की कितनी इकाइयां हैं? तो ये आपकी 16 बड़ी इकाइयां हैं, 5 मध्यम हैं और 130 निजी हैं, निजी यानी प्राइवेट। 16 बड़ी सीमेंट उत्पादन इकाइयां हैं, 5 मध्यम की हैं और 130 निजी इकाइयां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किस जिले को सीमेंट नगरी कहा जाता है? Very very important question. Rajasthan में किस जिले को सीमेंट नगरी कहा जाता है? तो ये आपका चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है क्योंकि इसमें सीमेंट की 6 बड़ी इकाइयां स्थित हैं और राज्य का 16% उत्पादन अकेला चित्तौड़गढ़ द्वारा मिलता है हमें। तो इस वजह से राजस्थान की जो चित्तौड़गढ़ है उसको सीमेंट नगरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किस प्रकार की सीमेंट का उपयोग किया जाता है? राजस्थान में किस प्रकार की सीमेंट का उपयोग किया जाता है? देखिए सीमेंट जो है वो कौन से है? उपयोग नहीं है, ये उत्पादन है। राजस्थान में किस प्रकार की सीमेंट का उत्पादन किया जाता है? तो राजस्थान देखिए जो सीमेंट होती है हमारे पास दो टाइप की होती है, एक पोर्टलैंड सीमेंट जो कि हम सामान्य तौर पे हम देखते हैं जो मटमैले कलर की दिखाई देती है हल्की सी, और दूसरी हमारे पास होती है वाइट सीमेंट। तो जो यहाँ पर राजस्थान में बनती है वो पोर्टलैंड सीमेंट बनती है जो 90 प्रतिशत तक बनती है, और सफ़ेद सीमेंट मात्र 10 प्रतिशत ही यहाँ प्रोडक्शन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सफ़ेद सीमेंट के कारखाने कहाँ स्थित हैं? राजस्थान में जो सफ़ेद सीमेंट है उसके कारखाने कहाँ पर हैं? तो ये आपका गौटन जो नागौर में है और खारिया खंगार जो कि जोधपुर के अंदर है, यहाँ पर सफ़ेद सीमेंट के कारखाने आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ में भारत के कुल उत्पादन में कितना प्रतिशत योगदान है? भारत में जो टोटल प्रोडक्शन होता है सीमेंट का, उसमें मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कितना प्रतिशत योगदान दिया जाता है? तो आपका 22 प्रतिशत अकेले मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को मिला के दिया जाता है और इन दोनों में 17 बड़े सीमेंट के कारखाने स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सीमेंट उद्योग से मुख्यतः संबद्ध क्षेत्र हैं। कौन कौन से क्षेत्रों में मुख्यतः सीमेंट उद्योग हैं? तो वह है कटनी, सतना, दुर्ग, मंधार, बनमौर, नीमच, रतलाम, देवास, नागदा, अकलतारा, जामुल तिल्दा और महर। ये वो मुख्य स्थान है जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सीमेंट उद्योग के लिए मुख्य तौर पर जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीमेंट उत्पादन में भारत में चौथा बड़ा राज्य कौन सा है? सीमेंट उत्पादन में भारत में चौथा बड़ा राज्य कौन सा है? तो वो आपका गुजरात है और इसमें सीमेंट की 16 बड़ी इकाइयां स्थित हैं और देश का 9.4 प्रतिशत उत्पादन गुजरात के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुजरात में सीमेंट उत्पादन के मुख्य क्षेत्र कौन से हैं? गुजरात में सीमेंट उत्पादन के मुख्य क्षेत्र कौन से हैं? तो वो आपके अहमदाबाद, भावनगर, पोरबंदर, राजकोट, ओखा, वेरावल, जामनगर और द्वारका। ये मुख्य क्षेत्र हैं जहां पर गुजरात के अंदर सीमेंट उत्पादन होता है। अहमदाबाद, भावनगर, पोरबंदर, राजकोट, ओखा, वेरावल, जामनगर और द्वारका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन मूल कारणों से गुजरात में सीमेंट उद्योग का विकास हुआ है? किन मूल कारणों से गुजरात में सीमेंट उद्योग का विकास हुआ है? तो किन कारणों से हुआ है ये? समुद्री सीपियों की उपलब्धता है एक तो, दूसरे सस्ते श्रमिक यहाँ मिलते हैं और तीसरा कांडला बंदरगाह का सामीप्य है। ठीक है, ये मूल कारण है जिसकी वजह से यहाँ सीमेंट उद्योग ज्यादा विकसित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तमिलनाडु में मुख्य सीमेंट उत्पादन क्षेत्र कौन से हैं? तमिलनाडु में मुख्य सीमेंट उत्पादन क्षेत्र कौन से हैं? तो तिरुनेलवेली, डालमियापुरम, तलायुयथु, शंकरदुर्गर, राजमलायम, मंदकराची और आत्यालर। ये सभी क्या हैं? तमिलनाडु में मुख्य सीमेंट उत्पादन के क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु में सीमेंट उद्योग के विकास का मूल कारण क्या है? तमिलनाडु में जो सीमेंट उद्योग विकसित हुए हैं उसका कारण क्या है? तो उसका कारण है तमिलनाडु का जो पठारी भाग है वहां से कच्चा माल बहुत आसानी से इसके लिए प्राप्त हो जाता है, यही इसका सबसे मूल कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है? भारत का जो टोटल उत्पादन है उसका कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश के अंदर होता है? तो उसमें 4.8 प्रतिशत होता है और इसके जो मुख्य क्षेत्र हैं वो चुर्क, चौपन, चुनार और डाला हैं। कौन कौन से हैं? चुर्क, चौपन, चुनार और डाला हैं और 4.8 परसेंट उत्पादन होता है टोटल भारत देश का यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्पादन झारखंड में होता है? झारखंड जो राज्य है उसमें कितना प्रतिशत उत्पादन होता है टोटल भारत का जो टोटल प्रोडक्शन है उसका? तो वो आपका 4.4 प्रतिशत होता है और इसके मुख्य जो क्षेत्र हैं वो पंटल और सिंदरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक में सीमेंट उत्पादन भद्रावती, बागलकोट, बेंगलोर, बीजापुर और गुलबर्गा में विकसित होने का मूल कारण क्या है? कर्नाटक में जो सीमेंट उद्योग जो भद्रावती, बागलकोट, बंगलौर, बीजापुर, गुलबर्गा में विकसित जो हुआ है उसका मूल कारण क्या है? तो उसका मूल कारण है पश्चिमी घाट व कर्नाटक पठार के कारण। आपको पता है पठारी भाग में बहुत सारे खनिज और बहुत सारी चीजें हमें मिल जाती हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पे कच्चे माल की उपलब्धता के कारण यहाँ पर ये विकसित हुआ है, जो कि पश्चिमी घाट और कर्नाटक के पठार में मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंध्र प्रदेश में सीमेंट उत्पादन हैदराबाद, वारंगल, आदिलाबाद, विजयवाड़ा, कृष्णा, नालकोंडा में विकसित होने का कारण क्या है? आंध्र प्रदेश में जो सीमेंट उत्पादन क्षेत्र हैं वो क्यों विकसित हुए हैं? तो उसका मेल मूल कारण है तेलंगाना और रायलसीमा क्षेत्र में कच्चा माल उपलब्ध। देखिए सीमेंट में सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? कच्चा माल की उपलब्धि। वो कहाँ मिल रहा है? और ये सामान्य तौर पर पठारी भागों में मिलता है। यहाँ पे रायलसीमा क्षेत्र और तेलंगाना में ये ये उपलब्धि हो रही है, तो इस वजह से आंध्र प्रदेश के ये क्षेत्र हैं यहाँ पर क्या हो गया, सीमेंट का जो उद्योग है वो विकसित हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के मुख्य सीमेंट उत्पादक राज्य कौन से हैं? ये हम देख चुके हैं, हमने बहुत सारे स्टेट्स के और उनके क्षेत्रों के बारे में देखा, तो कौन से उत्पादक क्षेत्र हैं आपको याद होगा। राजस्थान जो सबसे टॉप पे है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात आपका चौथा है, तमिलनाडु और अन्य मुख्य राज्य जैसे उत्तर प्रदेश हुआ, झारखंड, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, बिहार, इनके अंदर भी सीमेंट उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आज़ादी के समय सीमेंट के कितने कारखाने भारत में स्थित थे? आज़ादी के समय सीमेंट के कितने कारखाने भारत में स्थित थे? तो आज़ादी के समय तेईस कारखाने भारत में स्थित थे। भारत पाक विभाजन के अंदर पाँच पाकिस्तान में चले गए, है ना? तो बाकी जो उद्योग वो हमारे देश में रह गए भारत के अंदर। तो टोटल आज़ादी के समय तेईस कारखाने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की वर्तमान सीमेंट उत्पादन की क्षमता कितनी है? भारत की जो वर्तमान सीमेंट उत्पादन की क्षमता है वो कितनी है? तो वो आपकी 2250 यानी 2250 लाख टन है। और उसका कारण क्या है? 124 बड़े कारखाने और 300 छोटे कारखाने हमारे देश में विकसित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में घरेलू उपयोग के बाद शेष सीमेंट उत्पादन का किन देशों को निर्यात किया जाता है? भारत में घरेलू उपयोग के बाद शेष सीमेंट जो होता है उसका उत्पादन किन देशों को निर्यात किया जाता है? तो यह आपका पूर्वी एशिया और अफ्रीकी देशों को इसका निर्यात कर दिया जाता है। तो बच्चों इसी के साथ आपका सीमेंट उद्योग के जो फैक्ट्स हैं ये होते हैं समाप्त। तो मिलते हैं कल इस चैप्टर के लास्ट पार्ट के साथ, जिसमें हम पढ़ेंगे जो इसकी वजह से प्रदूषण प्रदूषण हो रहा है इस औद्योगिकीकरण के कारण, और दूसरा राजस्थान में पर्टिकुलर उद्योग कौन-कौन से विकसित हैं, इस चीज़ के बारे में हम लास्ट पार्ट में बात करेंगे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू.